नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। EPS पेंशन धारकों, आपकी EPS पेंशन से जुड़ी है बहुत बड़ी खुशखबरी। लोकसभा से पेंशन पर हुआ बहुत बड़ा फैसला। पेंशन धारकों के दो प्रस्तावों को मिली फाइनली सहमति। अठहत्तर लाख पेंशन धारकों के लिए जारी हुई अर्जेंट खबर। अगर आप एक EPS पेंशन धारक है या फिर EPFO के सब्सक्राइबर है तो ये जानकारी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है कि पेंशन के इस मुद्दे को लेकर क्या सरकार ने बड़ा फैसला किया है। जैसे कि EPS के पेंशन के प्रस्ताव से जुड़ी जानकारी मिली है कि जो पेंशन धारकों ने वित्त मंत्रालय को पेंशन की बढ़ोतरी का प्रस्ताव सौंपा था, उसी को लेकर यह जानकारी मिली है कि केंद्र की सरकार ने यहाँ पर लोकसभा की बैठक से पेंशन के प्रस्ताव को लेकर क्या रात भर ही पेंशन धारक उनके लिए अपडेट जारी किए हैं। अब आपकी पेंशन में कितनी बढ़ोतरी होगी और वेतन के अनुपात में मिलेगी आपको पेंशन, या फिर मिनिमम पेंशन जो एक हज़ार रुपये की मिलती है उसे बढ़ा करके कितना किया जाएगा और साथ में आपको अन्य लाभ कौन कौन से मिलेंगे। तो आज के इस वीडियो में इसी के बारे में विस्तार से बात करेंगे। तो पेंशन भुगतान पर लोकसभा से आई बड़ी खबर, higher pension पर भी हुआ अंतिम निर्णय। वेतन के अनुपात में मिलेगा आपको पेंशन, जैसे कि आपका वेतन होगा उस वेतन के अनुपात में आपको कैसे पेंशन मिलेगा, क्या सरकार ने इस फैसले को लेकर लोकसभा से ऐलान किया है, इसके बारे में विस्तार से जानकारी को जानेंगे। साथ ही कर्मचारी संगठन और यहाँ पर NAC के अध्यक्ष कमांडर अशोक राउत से भी पेंशन धारकों की पेंशन से जुड़ी जानकारी मिली है कि सात हज़ार पाँच सौ रुपये की EPS ninety five pension के लिए पेंशन विभाग ने घेरा भविष्य निधि भवन को। उसके बाद यहाँ पर क्या आपके लिए ऐलान हुआ है EPFO से और यहाँ पर लोकसभा की बैठक से केंद्र सरकार ने क्या फैसला किया है। तो आज के इस वीडियो में आपकी EPS पेंशन और EPFO से जुड़ी छोटी बड़ी तमाम महत्वपूर्ण अपडेटों को जानेंगे। तो आप इस वीडियो को अंत तक ध्यान से देखते रहिएगा। और चैनल पर अगर आप फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को जरूर दबा दे ताकि आपको इस प्रकार की नई ताज़ा अपडेट होगी वो भी देखने को मिलती रही। और अपने साथी पेंशनर से उनको भी वीडियो जरूर शेयर करें ताकि वो भी इस जानकारी को जान सके। तो चलिए जानते हैं पेंशन के भुगतान से जुड़ी और पेंशन की बढ़ोतरी से जुड़ी ये क्या अपडेट लोकसभा से निकलकर सामने आ रही है, जिसका आपकी पेंशन पर क्या असर होने वाला है। यहाँ पर आपकी पेंशन EPS जुड़ी इस तरह की जो जानकारी आ चुकी है कि जो आपका वेतन होगा, जैसा कि आप जो रिटायरमेंट होते हैं उस समय जो आपका वेतन है, अंतिम वेतन, उसके अनुपात में मिलेगी आपको EPS पेंशन। तो ये जानकारी मिली है और ये लोकसभा से इनकी बैठक से जुड़ी जानकारी है कि लोकसभा की बैठक में हुआ अंतिम निर्णय, higher pension पर भी बनी सहमति, क्या आपको साथ में उच्च पेंशन मिलेगी और मिनिमम पेंशन में कितनी बढ़ोतरी मिलेगी। आप सभी पेंशनधारक ये भी जानना चाहते हैं कि मेडिकल की सुविधा भी पेंशनधारक उनको मिलनी चाहिए, जो कि उनकी प्रमुख मांग है मिनिमम पेंशन की बढ़ोतरी के साथ में। तो यहाँ पर सरकार ने फिलहाल दो प्रस्तावों को लेकर चर्चा की है, जिसमें कि मीडिया रिपोर्ट के अनुसार ऐसी भी जानकारी आ रही कि अठहत्तर लाख पेंशनधारक की उनके लिए सरकार यहाँ पर जल्द बहुत बड़ी Good News जारी करने वाली है। वित्त मंत्रालय ने पेंशन धारकों के पेंशन के प्रस्ताव को लेकर लंबी लोकसभा के अंदर चर्चा की, जिसके बाद ऐसी जानकारी आ रही कि आपकी वेतन लिमिट और मिनिमम पेंशन में बदलाव किए जा सकते हैं।
तो फिलहाल जो EPS 95 पेंशनर्स की जो प्रस्ताव के अंदर ये मांग की गई कि वेतन लिमिट है उससे भी बढ़ाया जाए, जो कि 2014 से पंद्रह हज़ार रुपये का वेतन लिमिट है उससे बढ़ा करके इक्कीस हज़ार रुपये किया जाए। और मिनिमम पेंशन को लेकर NAC की समिति ने भी यही भी पेंशन धारकों से जो पेंशन की मांगे मिल रही है, जैसा कि सात हज़ार पाँच सौ प्लस डीए को लेकर मांग रखी थी उस प्रस्ताव में, तो उसको लेकर चर्चा हुई, लेकिन अब कंफर्म फैसला है वो अभी होना बाकी है। आपको बता दें कि आज किस अपडेट में इस तरह की जानकारी आ रही है कि जो पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर चर्चा हुई, सरकार ने भी स्पष्ट फैसला नहीं सुनाया है कि आपकी पेंशन कितनी बढ़ेगी और साथ में आपको अन्य लाभ कौन से मिलेंगे। तो ये पहली अपडेट आई है। दूसरी अपडेट एक और भी आ रही है जिसमें कि पेंशन की बढ़ोतरी के प्रस्ताव पर संसद से भी पास हुआ नया प्रस्ताव, जो पेंशन भोगियों के पेंशन के प्रस्ताव से जुड़ी संसद से भी बहुत बड़ी जानकारी बताई जा रही है, जिसमें कि गारंटी सुरक्षा आपको पेंशन मिलेगी। उनके गारंटीकृत पेंशन में यहाँ पर आपको कैसे सुरक्षा मिलेगी, जैसे कि बुजुर्ग लोग हैं वो मांग करें कि सरकार उनको रिटायरमेंट के वर्तमान में अगर उनको जो पेंशन दे रही है रिटायरमेंट पर जो यानी कि चौंतीस लाख ऐसे पेंशन हो गए जिनको एक हज़ार रुपये से भी कम पेंशन मिल रही है, तो कैसे अपना वो गुजारा करेंगे। तो इसी सवाल के साथ पेंशन धारकों ने यहाँ पर सरकार से मांग रखी थी कि सात हज़ार पाँच सौ रुपये की पेंशन धारकों को पेंशन मिलनी चाहिए ताकि वो अपना बुढ़ापा आसानी से गुजार सके। उसी के बाद पेंशन के प्रस्ताव को लेकर वित्त मंत्रालय का भी पेंशन धारकों को आश्वासन मिला था और यही भी मांग पेंशन धारकों की वही दोहराई गई और यहाँ पर भी पेंशन धारकों ने सात हज़ार पाँच सौ प्लस डीए और मेडिकल की सुविधा को लेकर मांग किया है। जैसे कि जो बुजुर्ग लोग होता है तो उनको इन्हें ज़रूरत है जो कि बुढ़ापे के अंदर मेडिकल की सुविधा और मिनिमम पेंशन उनसे उनका एक हज़ार रुपये की पेंशन से महीने भर का गुजारा करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पर अट्ठावन साल पर सैलरी का आधा आपको पेंशन भी मिल सकता है, ऐसी भी जानकारी है। जैसे कि आप रिटायरमेंट होते हैं उस समय आपका जो एक्चुअली अंतिम मूल वेतन है उसका आधा आपको पेंशन भी मिल सकता है, ये भी साथ में दावा किया जा रहा है। लेकिन अभी ये कन्फर्म आपको बता दें कि फैसला जारी नहीं हुआ है कि आपकी पेंशन कितनी मिलेगी। साथ में EPFO से नोटिस भी जारी बताया जा रहा है कि EPFO ने भी इस तरह की जानकारी दी है कि EPFO के अंदर भी पेंशन धारकों के वेतन लिमिट और मिनिमम पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर तैयारियां की जा रही हैं। लेकिन अब कन्फर्म ये कब किया जाएगा कि आपको कितनी पेंशन मिलेगी और कब मिलेगी, इसके लिए आपको इंतजार भी करना पड़ सकता है। लेकिन कन्फर्म जैसी ही अपडेट मिलेगी तो इसी चैनल पर आपको सबसे पहले अपडेट मिल जाएगी, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रख दे। साथ में ये भी जानकारी बताई जाए कि दो बच्चों को 25 साल तक का पेंशन मिलेगी, ये किस स्थिति में आपको पेंशन मिलेगी, जैसे कि किसी कर्मचारी की यानी कि 25 साल या फिर 10 साल तक जो उनकी सेवा नहीं करता उससे पहले मृत्यु हो जाती है तो उसके परिवार है उनके यानी कि दो बच्चों को यानी कि उसके उनको पेंशन मिलेगी। तो ये फिलहाल उनके लिए अपडेट है। तो यहाँ पर 10 साल से अटके हुए फैसले को लेकर यहाँ पर चर्चाएं शुरू हो चुकी है पेंशन धारकों के पेंशन के प्रस्ताव को लेकर, जिसमें कि आपकी पेंशन की बढ़ोतरी के फैसलों को लेकर आज की इस लोकसभा की बैठक से भी चर्चा हुई है। लेकिन फिलहाल अधिकारी का कन्फर्म स्पष्ट फैसला नहीं किया है। साथ में ये भी अगली अपडेट आ रही है, वित्त मंत्रालय से भी जानकारी मिली है कि वित्त मंत्रालय का भी पेंशन धारकों के पेंशन के प्रस्ताव को लेकर नए फॉर्मूले को लेकर उनकी जानकारी बताई जा रही है कि नए फॉर्मूले के अनुसार आपकी पेंशन की गणना भी हो सकती है।
तो नया फॉर्मूला क्या होगा, जैसे कि वेतन लिमिट है उसे बढ़ाने को लेकर पेंशन धारक मांग कर रहे हैं। अगर वेतन लिमिट बढ़ा करके आपका इक्कीस हज़ार रुपये या फिर पच्चीस हज़ार रुपये लागू किया जाए तो यहाँ पर आपको पेंशन अधिक मिलेगी। लेकिन नए फॉर्मूले को लेकर फिलहाल कंफर्म तो नहीं किया गया कि आपका कितना सेवा का अवधि रहेगा। जैसे कि दस साल आपको वर्तमान में नौकरी करना अनिवार्य है, जैसे कि पैंतीस साल आपका टोटल यानी की गणना के लिए माना जाता है, जिसमें दो साल आपको अतिरिक्त मिलते हैं, जैसे कि तैंतीस साल की आप नौकरी करते हैं। तो इसी तरह यानी कि फिलहाल इस पेंशन के फॉर्मूले को लेकर भी गणना को लेकर जानकारी बताई जा रही है, लेकिन स्पष्ट फैसला अभी तक इसको लेकर भी जारी नहीं हुआ। यह जानकारी भी मीडिया रिपोर्ट के अनुसार मिली है, जो EPFO के अंदर भी वेतन लिमिट से जुड़ी और सात हज़ार पाँच सौ प्लस डीए और मेडिकल की सुविधा से जुड़ी पेंशन धारकों ने प्रस्ताव के अंदर मांग रखी, इसको लेकर चर्चाएं हो रही है। तो आपको कुछ समय इंतजार भी करना पड़ सकता है, क्योंकि एनएसए के अध्यक्ष कमांडर अशोक रावत ने भी कहा था कि पेंशन धारक उनका पेंशन को लेकर सरकार अच्छी तरीके से पेंशन में बदलाव करेगी और जैसे कि पेंशन भोगियों को आगे बेहतर सुविधा मिले इसके लिए सरकार को भी कुछ समय देना होगा। तो उसी को लेकर पेंशन भोगी कुछ समय अपना आंदोलन वापस भी पेंशन धारकों ने लिया। लेकिन एक और भी यहाँ पर जानकारी आ रही है, कर्मचारी पेंशन योजना EPS 95 पेंशन को लेकर देश भर में एक आंदोलन भी चल रहा है, जिसमें कि EPS 95 न्यूनतम पेंशन को सात हज़ार पाँच सौ रुपये करने से अब पहले और आक्रामक हो गई है। कर्नाटक के कर्मचारी भविष्य निधि भवन को भी पेंशन भोगी ने घेर लिया है और सैकड़ों पेंशनर्स ने न्यूनतम पेंशन बढ़ाए जाने की आवाज उठाई है। तो EPFO के अधिकारियों को मांग पत्र भी सौंपा गया है, लेकिन जिम्मेदार अधिकारियों से भी कोई भी आश्वासन नहीं मिला है। लेकिन पेंशन भोगी की मांगों को लेकर फिलहाल EPFO से कोई रिस्पांस नहीं मिला है। पेंशन भोगी सहित नेताओं ने EPFO अधिकारियों को पत्र देकर के न्यूनतम पेंशन वृद्धि सात हजार पाँच सौ रुपये करने और वास्तविक वेतन के अनुसार पेंशन देने की भी मांग की है। EPFO के अधिकारियों की ओर से वृद्धि के बारे में कोई भी फिलहाल पेंशन भोगी उनकी मांगों को लेकर कोई आश्वासन नहीं दिया। वही पेंशनर्स सनत रावल का कहना है कि एनएससी के कमांडर अशोक राव जी और और एनएससी की टीम के निर्देशों के अनुसार पूरे भारत में अच्छा आंदोलन भी चल रहा था। तो आप सभी को शुभकामनाएं, हमारे आंदोलन की शानदार सफलता की कामना करता हूं। एनएससी जिंदाबाद है, अभी भी नहीं रुके, हमारा लक्ष्य प्राप्त हो गया है। तो यहाँ पर फिलहाल पेंशन धारकों ने इस तरह का आंदोलन को लेकर चेतावनी दी, जो सरकार ने आश्वासन दिया, अगर वो पूरा सरकार पेंशन धारकों के आश्वासन को नहीं करती है तो पेंशन भोगी फिर से भी आंदोलन शुरू कर सकते हैं। लेकिन कर्नाटक के अंदर EPFO को इनकी भवन को यहाँ पर घेरा भी पेंशन धारकों ने यहाँ पर आश्वासन पेंशन को बढ़ोतरी को लेकर यानी की मांग करते हुए पेंशन भोगी ने भवन को घेरा था। लेकिन फिलहाल EPFO ने इसकी कोई कंफर्म आधिकारिक घोषणा नहीं की कि पेंशन की मांगे उनको लेकर क्या आगे किया जाएगा। तो इसको लेकर पेंशन धारक अब जाने को भी उत्सुक है कि पेंशन को लेकर कब आखिरी निर्णय होने वाला है। तो इसके लिए पेंशन भोगी को कुछ समय इंतजार भी करना पड़ सकता है। सरकार का अंतिम फैसले को लेकर फिलहाल लोकसभा की बैठक हो, संसद से हो या फिर EPFO कोई बोर्ड बैठक से हो, इस तरह की जानकारी सामने आ रही है। तो इस तरह की और नई ताज़ा अपडेट पेंशन जुड़ी अगर आप भी पाना चाहते हैं और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को दबा दे ताकि आपको आने वाली इस प्रकार की नई ताज़ा अपडेट भी आपको मिलती रहे। एक और ऐसी नई ताज़ा जानकारी के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।